भारत दुनिया में सबसे बड़े योद्धाओं और सबसे बड़ी सभ्यताओं का देश है। आप सभी ने अक्सर सुना या पढ़ा होगा। इतिहास की किताबों में भारतीय प्राचीन काल के कई महान और अजय योद्धाओं के बारे में। आज हम भारत में अपने अब तक के पाँच सबसे बहादुर और सबसे बड़े योद्धाओं के बारे में चर्चा करेंगे। नंबर फाइव, Samudragupt 335 टू 375 सीई। गुप्त साम्राज्य के प्रसिद्ध शासक Samudragupt को उनके सबसे अच्छे रणनीतिकारों में से एक माना जाता है। वह चंद्रगुप्त प्रथम के प्रत्यक्ष उत्तराधिकारी थे और हमेशा युद्ध के मूल सिद्धांतों पर शासन करते थे। उनकी अत्यधिक प्रसिद्ध शानदार विजय में बंगाल की खाड़ी के तट के साथ-साथ दक्षिणी भारत के मध्य भी शामिल है। वे अपने जुनून के कारण भारत के उत्तरी भाग के चक्रवर्ती राजा के रूप में जाने जाते थे। नंबर फोर, Prithviraj Chauhan, 1149 से 1192 सीई। हिंदू चौहान वंश के एक राजा Prithviraj Chauhan ने अजमेर पर शासन किया और 12वीं शताब्दी में दिल्ली पर। भारतीय इतिहास के अनुसार Prithviraj Chauhan तराई की पहली लड़ाई में मुस्लिम शासक घोरी को हराया, लेकिन उसे खुले इशारे के रूप में आजाद किया। हालाँकि फर्स्ट बैटल ऑफ टेरेन में वो पराजित हुए और युद्ध बंदी के रूप में पकड़े गए और बाद में उनकी आँखों को लोहे की रॉड से छेद दिया गया था। नंबर थ्री, rani Laksmi Bai, 19 नवंबर 1828 से 18 जून 1858 तक। Rani Laksmi Bai सबसे लोकप्रिय महिला योद्धाओं में से एक है। माना जाता है अंग्रेजों के खिलाफ 1857 में उन्होंने पहली लड़ाई लड़ी थी। उन्होंने अपनी छोटी सेना के साथ अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी और इतिहास में अपना नाम योद्धाओं की लिस्ट में शामिल किया। नंबर टू, Maharana Pratap, नाइन्थ मई 1540 से 9 जनवरी 1597। Maharana Pratap राजस्थान के बहुत ही बहादुर हिंदू शासक थे। उनकी बहादुरी की कहानियां मुगलों के खिलाफ, खासकर अकबर के साथ उनका संघर्ष, शिवाजी और औरंगजेब के मामले में उसी तर्ज पर वापस खोजा जा सकता है। संक्षेप में उन्होंने इसके खिलाफ लड़ाई लड़ी। अपनी मातृभूमि को बर्बरता से बचाने के लिए मुगलों पर आक्रमण किया और अपने जीवन का बलिदान कर दिया। Maharana Pratap ने अपने पौराणिक घोड़े चेतक के साथ जंगलों में एक लंबा समय बिताया, जब रणनीतिक हमलों के लिए युद्ध चल रहा था। नंबर वन, Chatrapati Shivaji, 1627-1630 से 3 अप्रैल 1680। मराठा साम्राज्य के संस्थापक छत्रपति शिवाजी एक वीर शासक थे।
जिनका साम्राज्य लगभग संलग्न था। वे बहुत कम शासकों में से एक थे जिन्होंने भारतीय इतिहास में बीजापुर के शक्तिशाली मुगलों और आदिलशाही सल्तनत के खिलाफ प्रतिरोध आंदोलन में नेतृत्व किया। ये वो थे जिन्होंने पहली बार हिंदू शासन के लिए हिंदू स्वराज्य का गठन किया। उनके युद्ध और स्पेशली गुरिल्ला युद्ध की विधाएं अभी भी विश्व युद्ध की रणनीति में बहुत प्रसिद्ध हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा एपिसोड हमारे देश के कुछ प्रसिद्ध योद्धाओं के बारे में, जिनकी वीर गाथा आज तक हम पढ़ते और सुनते आ रहे हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल KnowledgeJunkie360 को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना और हाँ, लाइक करना ना भूलें। अगला वीडियो आपको किस विषय पर चाहिए हमें जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।